हेलो दोस्तों, Deepak eduworld में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त दीपक। चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय। आज हम सीखेंगे इंसर्ट टैब के अंतर्गत table ब्लॉक में pivot table का उपयोग करना। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ताज़ा जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ पे मैंने एक रिकॉर्ड लिया हुआ है दोस्तों, आपको ये टॉपिक समझाने के लिए कि pivot table कैसे काम करती है। तो आप यहाँ देखोगे नेम ऑफ पर्सन्स दिए रखे हैं, आपको डिपार्टमेंट दे रखे हैं कि कौन सा पर्सन कौन से डिपार्टमेंट में काम करता है, उनकी सेल कितनी है 2016 में, 2017 में कितनी है, तो ये सब कुछ हमें दिखा रखा है। अब इसमें हमारे अलग-अलग क्वेश्चंस निकल के आते हैं। मान लीजिए मैंने आपसे पूछा कि भाई इसमें मेरे को ये बताइए आप कि गारमेंट में कितनी सेल हुई है, तो गारमेंट आप देख सकते हो यहाँ पे 3 जगह है फ़िलहाल। हमारे पास रिकॉर्ड थोड़ा है, ज़्यादा रिकॉर्ड होगा तो उसमें आप कैसे बताओगे। तो उसके लिए हम pivot table का यूज़ करके आसानी से ये चीज़ निकाल सकते हैं। मान लीजिए इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर कितनी सेल हुई है, या मेरे को आप बताइए कि इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर कितने एम्प्लॉय हैं, कितने पर्सनस हैं, उन्होंने कितनी कितनी सेल्स की हैं, वो सब कुछ मेरे को आप यहाँ पे दिखाइए। या मेरे को आप दिखाइए भाई स-, कोई एक पर्टिकुलर, अ, पर्सन है वो कौन-कौन से डिपार्टमेंट में काम करता है, कितनी सेल उसने की है। तो डिफरेंट डिफरेंट तरीके के क्वेश्चंस आते हैं हमारे रिकॉर्ड जब हम बनाते हैं, तो pivot table की हेल्प से हम आसानी से डाटा को, बड़े डाटा को समराइज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इंसर्ट मेन्यू पे चलेंगे, टैब पे चलेंगे और वहाँ पे हमारे पास एक table ब्लॉक का ऑप्शन है। यहाँ पे हम जाएंगे तो pivot table का ऑप्शन यहाँ पे दे रखा है। इसके लिए क्या करना है, आप अपना table के अंदर कहीं भी क्लिक कर लीजिए जो रिकॉर्ड आपका है और pivot table पे क्लिक कीजिए। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका रिकॉर्ड जो होगा वो ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाता है। मैनुअली सिलेक्ट करने के लिए आप जब इसको ओपन करोगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो, यहाँ पे आपके पास सिलेक्ट ए table और रेंज, तो यहाँ पे आप table की रेंज को भी सिलेक्ट कर सकते हो। अब ये कह रहा है कि आपका कि जो आपकी रिपोर्ट जनरेट होगी, pivot table रिपोर्ट जनरेट होगी, वो कौन सी शीट पे आपको करनी है, न्यू वर्कशीट पे करनी है या एग्जिस्टिंग वर्कशीट पे करनी है। अगर आपको इसी शीट पे करनी है तो आपको सेल सेलेक्ट करना पड़ेगा कि वो table की रिपोर्ट होगी वो कहाँ आपको दिखानी है। फिलहाल मैं नई शीट पे करता हूँ तो न्यू वर्कशीट पे ऑलरेडी टिक कर रखा है हमने और ओके कर देंगे। जैसे ही मैं इसको ओके करूँगा तो यहाँ पे अगली शीट पे हम पहुँच गए, शीट 5, और वहाँ पे हमारे पास एक pivot table के नेम से खाली table यहाँ पे जनरेट हुई है और यहाँ पे लेफ्ट साइड में कुछ कॉलम्स के नेम हमें दिखाई दे रहे हैं। तो इससे क्या होगा कि इस रिपोर्ट के अंदर हम जो चाहें table के अंदर वो रिकॉर्ड हम यहाँ पे शो करा सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने क्या किया, अ, यहाँ पे मैंने क्या किया, नेम ऑफ पर्सन्स पे क्लिक किया तो यहाँ पे आपके जितने भी पर्सन्स थे वो सारे आपके यहाँ पे नेम उनके आ गए।
उसके बाद मैंने क्या किया, सेल्स 2016 पे क्लिक किया और 17 पे क्लिक किया। तो ये देखिए नेम ऑफ पर्सन्स के साथ साथ 2016 2017 की उनकी जो सेल है वो यहाँ पे आ गई है। और ग्रांड टोटल ये ऑटोमेटिक करके दिखाता है, जो भी आपकी सेल है उसका टोटल आपका ये आ रहा है, 2017 की सेल का टोटल आपका ये आ रहा है। चलिए ये तो सिंपल सा था, अब हम कुछ अलग ट्राई करते हैं। मान लीजिए हमें चेक करना है कि कौन से डिपार्टमेंट में, ये हम चेक करेंगे भाई यहाँ आप देखोगे कि मान लीजिए मुझे चेक करना भाई इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट में टोटल सेल कितनी हुई है। तो फिलहाल तो हमारे पास यहाँ रिकॉर्ड थोड़ा है, ज़्यादा होगा तो कैसे आप बताओगे। तो उसके लिए हम pivot table वाली सीट पे चलते हैं और यहाँ पे हमने क्या किया, डिपार्टमेंट पे क्लिक कर दिया। तो यहाँ हमें डिपार्टमेंट के नेम्स हो गए, तीन डिपार्टमेंट थे, तीनों यहाँ पे आ गए हैं। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, अब हमने क्लिक किया भाई हमें टोटल सेल चेक करनी है 2016 की, तो सेल्स 2016 वाले कॉलम पे मैंने टिक किया। तो ये देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर 2016 में जो टोटल सेल हुई थी पचपन सौ छियासठ हुई थी, फर्नीचर की तैंतालीस सौ अस्सी एंड गारमेंट की चौंतीस सौ पचास। ओवरऑल जो टोटल ग्रांड टोटल है वो आपका इतना आ रहा है तेरह हज़ार तीन सौ छियानवे। तो ये हमने आसानी से दिखा दिया pivot table की हेल्प से। अब मान लीजिए हमें दिखाना है भाई आप ये दिखाइए कौन से डिपार्टमेंट में आ, कितने लोग काम करते हैं। तो हमने पहले डिपार्टमेंट क्लिक किया, उसके बाद पर्सन्स क्लिक कर लेंगे, नेम ऑफ पर्सन्स पे टिक किया। तो ये देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर चार लोग काम करते हैं, फर्नीचर के अंदर तीन लोग काम करते हैं, गारमेंट के अंदर तीन लोग काम करते हैं। इनकी डिटेल आपको सामने दिखाई दे रही है। उसके बाद हमें चेक करना भाई इनकी सेल दिखाइए 2016 की। तो ये देखिए मैंने 2016 पे क्लिक कर दिया। तो इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर जो टोटल सेल हुई है वो हुई है पचपन सौ छियासठ और किसने कितनी की है पर्टिकुलर पर्सन्स का, इंडिविजुअल पर्सन्स के लिए यहाँ पे हमें दिखाया गया है अलग अलग कि किसने कितनी की है। ऐसी फर्नीचर में आप देख पाओगे तैंतालीस सौ अस्सी जो टोटल सेल हुई है वो किसने कितनी की है वो यहाँ पे आपको दिखाया गया है। उसके बाद आपको 17 भी चाहिए तो आप 17 पे भी टिक कर दीजिए। यहाँ पे आपका सेल्स ये जो कॉलम है आपका वो 2016 के लिए है और ये जो कॉलम आपका आ रहा है ये 2017 के लिए आ रहा है। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, हम कुछ अलग ट्राई करेंगे एक बार और फिर से। मान लीजिए हमें चेक करना है कि भाई कौन सा पर्सन कौन से डिपार्ट, हमें चेक करना है कि कौन सा पर्सन कौन से डिपार्टमेंट में काम करता है। ये हम यहाँ table में देखेंगे, यहाँ पे पर्सन्स दे रखे हैं, ये डिपार्टमेंट दे रखे हैं। अब हम pivot table की हेल्प से ये चेक करना चाहते हैं कि कौन सा एम्प्लॉय कौन से डिपार्टमेंट में काम करता है। तो पहले नेम ऑफ एम्प्लॉय एम्प्लॉय ले लिया, नेम ऑफ पर्सन्स ले लिया, उसके बाद हमने डिपार्टमेंट पे क्लिक कर दिया। तो जैसे ही क्लिक किया, अनिल फर्नीचर पे काम करता है, दीपक गारमेंट में करता है, मोनू फर्नीचर में करता है, ओम दोनों में करता है, इलेक्ट्रॉनिक्स में भी और फर्नीचर में भी। ऐसे ही नीचे आपको यहाँ पे स्पेशल आपका जो रिकॉर्ड है वो उसी तरीके से दिखा दिया है। अब इनकी सेल चेक करनी है तो आप यहाँ पे सेल चेक करते हो, 16 की चाहिए, 17 की चाहिए तो आप क्लिक कीजिए। भाई ओम आपका दो डिपार्टमेंट में काम करता है, इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर भी और फर्नीचर के अंदर भी।
तो इस तरह से हम डाटा को आसानी से pivot table की हेल्प से समराइज कर सकते हैं। बड़े डाटा को उसके अंदर अलग-अलग तरीके से हम डाटा को दिखा सकते हैं। अगर दोस्तों मैं यहाँ से इसका प्रिंट निकालता हूँ इस सीट का, तो ये बिल्कुल ऐसे के ऐसे ही प्रिंट में आएगा। इससे आसान होगा कि हमें जो ओरिजिनल रिकॉर्ड है उसको प्रिंट नहीं निकालना है, किसी को दिखाना है, किसी को देखना है, तो हम जो रिपोर्ट हमने जनरेट की है केवल उसी का हम प्रिंट निकाल देंगे, तो कोई भी इसको देखेगा आसानी से उसको समझ में आ जाएगा कि फंडा क्या है। अब हम एक चीज़ और मैं बताऊंगा आपको कि अगर हम table के अंदर जाके किसी भी रिकॉर्ड में कोई चेंजेस करते हैं, मान लीजिए मैंने इसका यहाँ पे क्या कर दिया, आ, राम का जो डिपार्टमेंट है उसको मैंने फिर से गारमेंट वापस कर दिया, गारमेंट कर दिया। अब हम चेक करेंगे सीट के अंदर जाके, तो यहाँ पे राम का डिपार्टमेंट कहाँ है, राम का ये रहा, इलेक्ट्रॉनिक्स ही दिखा रहा है, यहाँ पे कोई चेंज नहीं होगा। अगर आपने table के अंदर जो रिकॉर्ड है जिसकी table आपने बनाई हुई है उसमें से किसी भी रिकॉर्ड में आप कोई चेंजेस करते हो तो वो pivot table में डायरेक्ट नहीं आएगा। उसके लिए क्या करना है आपको, उसके लिए व्यू के बाद एक ऑप्शंस का ऑप्शन आता है जो स्पेशली pivot table पे ही काम करता है और तब भी आएगा जब pivot table पे काम क्लिक करोगे। बाहर क्लिक करने के बाद आप देखोगे व्यू पे कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा है। Pivot table में कहीं भी क्लिक कीजिए तो यहाँ पे ऑप्शंस आ गया है ऑप्शंस नेम से। अब हमें यहाँ पे एक सीधा आपका यहाँ पे जहाँ कर्सर आप देख पा रहे हो एक रिफ्रेश का बटन दिया हुआ है, रिफ्रेश। तो जैसे ही आप यहाँ पे रिफ्रेश ऑल पे क्लिक करोगे तो ये आपकी जो है table रिफ्रेश हो गई है। अब यहाँ पे देखिए राम का जो डिपार्टमेंट था वो चेंज हो गया है, वो गारमेंट आ गया है, क्योंकि हमने जो table थी उसके अंदर गारमेंट किया था और यहाँ पे चेंज लाने के लिए कोई भी चेंज वहाँ पे ही करते हो आप table के अंदर और वो आपको pivot table के अंदर दिखाना है, तो उसके लिए आप रिफ्रेश पे जाके रिफ्रेश ऑल पे टिक करेंगे। एक और चीज़ दोस्तों, अगर, अगर आप क्या करते हो इस table पे जाके आप कोई एक और कॉलम ऐड कर देते हो, मैंने क्या किया एक और कॉलम मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, टोटल 2016-2017 में टोटल सेल किसने कितनी की है, तो मैं इनका टोटल कर लेता हूँ। सेलेक्ट किया, ऑल्ट के साथ प्लस प्रेस करूंगा तो इनका टोटल यहाँ पे आ जाएगा। हम पहले वीडियोस में पढ़ चुके हैं कि ऑटोमेटिक सम हम कैसे करते हैं। तो ये निकल के हमारा यहाँ पे टोटल सेल 2016 और 17 की भी मैंने निकाल दी है। अब हम चलते हैं pivot table पे। तो यहाँ पे क्या होगा, अगर मैं यहाँ से ये सिंपल सा रिकॉर्ड क्रिएट कर लेता हूँ एक बार सबको हटा के, मैंने यहाँ, यहाँ पे चेक कर पाओगे, यहाँ पे वो कॉलम आपका दिखाई ही नहीं दे रहा कि टोटल सेल जो आपने की है 2016-2017 की। इसके लिए क्या करना है आपको, इसके लिए हम table पे कहीं भी क्लिक कर लेना, खाली जगह में जो pivot table आपने जनरेट की हुई है, और फिर से ऑप्शंस पे चलेंगे। ऑप्शंस पे चलेंगे, आप यहाँ एक बार आप नज़र डालिए एक बार कि यहाँ पे जो हमें ऑप्शंस दे रखे हैं वो हमें दे रखे हैं कि आपका जो हमारे पहले जो कॉलम थे वो कॉलम नेम यहाँ पे आ रहे हैं। अभी जो हमने नया कॉलम नेम table में ऐड किया था वो हमें यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है।
तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे, अगर हमारी जो table है उसके अंदर हम कोई चेंजेस करते हैं, अगर मान लीजिए इस रिकॉर्ड के अंदर जो ऑलरेडी रेंज हमने ली हुई थी उनमें कोई चेंजेस करते हैं और pivot table में वो चेंज दिखाना है तो, तो हम क्लिक करते हैं यहाँ पे रिफ्रेश बटन पे, जो भी चेंज हमने table में किया है वो हमारा यहाँ पे शो हो जाएगा। अगर हमने table की रेंज को ही कम या ज़्यादा किया है, मान लीजिए मैंने अभी जो एक और कॉलम ऐड किया था, ये कॉलम एक और ऐड किया है, अब ये table में तो नहीं आ रहा क्योंकि हमने जो table जनरेट की थी वो केवल इस रिकॉर्ड के लिए जनरेट की थी। अब हमने एक और कॉलम ऐड कर दिया है, तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे, इसके लिए हम चलेंगे ऑप्शंस पे और वहाँ पे हम क्लिक करेंगे change data source. Change data source, अगर आपको रेंज में कोई भी चेंजेस करना है तो उसके लिए आप चेंज डाटा सोर्स पे जैसे ही क्लिक करोगे एकदम से आप पहुंच जाओगे अपनी table वाली सीट पे जहां आपका रिकॉर्ड सेव है। यहां आप देख पा रहे हो पहले जो रेंज आपकी थी वो कितनी थी, अभी मैंने इसको पकड़ के यहाँ से ज़्यादा कर दिया है, मतलब उस टोटल सेल को भी मैंने सेलेक्ट कर दिया और ओके पे क्लिक कर दिया है। जैसे ही ओके पे क्लिक करोगे वापस आप pivot table पे आ जाओगे और आप यहाँ पे आप चेक करोगे तो यहाँ आप देखोगे टोटल सेल वाला कॉलम जो है 2016 प्लस 2017 वो भी यहाँ पे अब आपका आ गया है। अब आ गया तो इसको यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे क्या किया, डिपार्टमेंट पे क्लिक किया, टोटल सेल 2017 2016 पे क्लिक किया और टोटल सेल 2016 प्लस 2017 पे क्लिक कर दिया। तो ये आपका आपके सामने स्क्रीन पे आ गया कि इलेक्ट्रॉनिक्स में 2016 में कितनी सेल है, 2017 में कितनी है और टोटल सेल कितनी हुई है। तो इस तरह से हम pivot table का यूज़ करके अलग-अलग तरह से डेटा को हम दिखा सकते हैं। एक और मज़ेदार ऑप्शन बताता हूँ मैं दोस्तों आपको इसमें शॉर्टकट। इसमें आपने रिफ्रेश का ऑप्शन पढ़ा, चेंज डाटा सोर्स का ऑप्शन पढ़ा, यहाँ पे एक और दे रखा ऑप्शन insert slicer. Slicer क्या होता है, स्लाइसर की हेल्प से हम डाटा को आसानी से ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट होगी एक, उस पर क्लिक करने से हम डाटा को आसानी से देख सकते हैं। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। मान लीजिए मैंने क्या किया, यहाँ से नेम ऑफ पर्सन्स दिखाई और उनकी टोटल सेल दिखा दी 2016 प्लस 2017। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे स्लाइसर ऐड कर देता हूँ। तो आप यहाँ पे जाओगे, स्लाइसर पे क्लिक करोगे, insert slicer पे क्लिक कर देना। अब ये कह रहा है कि कौन से कॉलम नेम से आपको क्रिएट करना है। मान लीजिए मैं डिपार्टमेंट पे क्लिक कर लेता हूँ और इसको ओके कर देता हूँ। ओके करने पे क्या होगा, ये डिपार्टमेंट के नाम से एक स्लाइसर जनरेट होगा आपका। अभी यहाँ पे आप देखोगे, ये देखिए आप यहाँ पे रिकॉर्ड जो देख पा रहे हो उसमें क्या होगा आपका कि ये देखो इलेक्ट्रॉनिक्स पे मैंने क्लिक किया तो आपका फिल्टर एकदम से रिकॉर्ड हो गया। ये जो स्लाइसर है रिकॉर्ड को फिल्टर करने के लिए यूज में आता है शॉर्टकट तरीके से। तो ये आप देखोगे इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट के अंदर ओम, रमन, रेहान है, उन्होंने कितनी सेल कितनी की है वो आपको दिखाई दे रहा है। फर्नीचर पे क्लिक करोगे, फर्नीचर पे कौन-कौन है उनकी सेल दिखाई दे रही है। गारमेंट पे क्लिक करोगे, गारमेंट में कौन-कौन है वो आपके यहाँ पे दिखाई दे रहा है। हटाना है तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, आपका रिकॉर्ड क्लियर हो जाएगा, फिल्टर आपका जो लगा है वो क्लियर हो जाएगा। तो आसानी से यहाँ पे आप देख सकते हो फर्नीचर में कितनी की है।
जो भी है, तो वो ये आप आसानी से यहाँ पे देख सकते हो। स्लाइसर को हटाने के लिए क्या करना है, लाइन पे क्लिक कर देना कहीं भी और डिलीट बटन प्रेस कर देना, तो ये स्लाइसर आपका हट जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से हम जो pivot table है उसका यूज़ करते हैं। अगर मान लीजिए pivot table में से सब कुछ आपको हटाना है तो क्लियर का ऑप्शन यहाँ पे दे रखा है आपको, क्लियर पे क्लिक कीजिए और क्लियर ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ये डाटा जो है आपका यहाँ से रिमूव हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, अगर आपने क्लियर किया तो ये तो आपका डेटा तो हट गया, बट स्ट्रक्चर जो table का है वो आपका बना हुआ है दोस्तों। इसको कैसे डिलीट करेंगे ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि इसको मोस्टली हम डिलीट नहीं कर पाते हैं। उसके लिए क्या करना है, आप इसको सिलेक्ट कर लीजिए जो भी एरिया है आपका, और चलिए होम टैब पे, होम मेन्यू पे हम गए और वहाँ पे जाना है आपको क्लियर ऑप्शन के अंदर और क्लियर ऑल पे क्लिक कर दीजिए, तो ये आपका जो भी फॉर्मेट होगा, जो भी table होगी वो आपकी डिलीट हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से हम यूज़ करते हैं pivot table का। आप एक बार ट्राई कीजिए, क्योंकि pivot table जो है वो एक एडवांस excel के अंतर्गत आती है। ये मैं आगे आने वाले वीडियोस में भी आपको बहुत जल्दी बताऊंगा कि डिफरेंस क्या है, what is the difference between basic Excel and advance Excel. तो आप एक बार ट्राई कीजिए। मैं एक बार फिर से आपके लिए बहुत जल्दी हाजिर होऊंगा एक नया वीडियो लेके pivot table पे, क्योंकि इसके लिए मैं बहुत सारे वीडियोस आपके लिए अपलोड करूंगा अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग रिकॉर्ड जनरेट करके, क्योंकि एडवांस excel के अंतर्गत आती है तो इसको आप कितना भी बढ़ा सकते हो, रिकॉर्ड पे डिपेंड करेगा कैसा। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो के नीचे लाइक बटन पे ज़रूर क्लिक करें। इस वीडियो से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए आप हमें वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। ताज़ा जानकारी पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक ऑफिशियल पेज को लाइक एंड फॉलो करें। थैंक यू दोस्तों, हैव ए नाइस डे।